नमस्ते दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने जा रहे हैं fire boltt dream Android watch के बारे में। यानी कि ये एक ऐसी घड़ी है जिसमें Android OS दिया गया है, इसे आप मज़े से इस्तेमाल कर सकते हैं। और क्योंकि ये Android Smartwatch है तो इसके अंदर आप हर तरीके के एंड्रॉयड ऐप चला सकते हैं। बात करें इसकी कनेक्टिविटी की तो इसके अंदर four G L T nano SIM का सपोर्ट दिया गया है और Wi-Fi तो है ही कनेक्ट, जितने भी टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं वो सभी इसको सपोर्ट करते हैं। और बात करें इसके Android OS की तो इसमें फायर OS मिलता है, जिसमें आप मतलब गूगल का अपना अकाउंट साइन इन करके फिर गूगल के कोई भी ऐप्स वगैरह चला सकते हैं, जिन्हें आप प्ले स्टोर से ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे यूट्यूब हो गया और गूगल नेविगेशन वगैरह। और इसके अंदर इनबिल्ट कीबोर्ड है जिससे आप टाइप वगैरह कर सकते हैं। और इसमें एक और चीज़ है, इसमें आप वॉइस इनपुट वगैरह दे के कमांड दे सकते हैं। बात करें इसके टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की तो इसके अंदर हमें दो जी बी रैम और सोलह जी बी स्टोरेज देखने को मिल जाता है, नैनो सिम को सपोर्ट करता है। और बात करें इसकी बैटरी की तो इसके अंदर एट हंड्रेड एम एच की बैटरी हमें देखने को मिलती है, दो घंटे में ईजिली चार्ज हो जाती है। और अगर आप इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं वॉच का तो ये चार घंटे आराम से चल जाती है, ऐसा कंपनी क्लेम करती है। इसे स्टैंड बाय मोड पे चलाते हैं, यानी इसमें ज़्यादा सिर्फ टाइम देखने के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं तो कंपनी के अकॉर्डिंग थर्टी सिक्स आवर्स तक ईजिली चल जाती है। अब बात करें इसके नुकसान की तो इसमें मेरे को जो इसका सबसे बड़ा नुकसान लगा, एक तो थोड़ी हैवी वेट है ये, जब हम अपनी कलाइयों पे इसको पहनते हैं तो ये थोड़ी हैवी वेट हमें फील होती है। और दूसरा इसका एडवांटेज है कि जब हम गूगल मैप्स में नेविगेशन ऑन करते हैं तो ये तो स्क्रीन छोटी होने के वजह से हमें सही से चीज़ें दिख, दिखती भी नहीं है। और इसमें एक दूसरी सबसे अजीब चीज़ है इसका डिस्प्ले। तो जब आप इसमें टाइप करेंगे तो आपको जो आप टाइप करोगे वो आपको दिखेगा ही नहीं, क्योंकि कीज उसकी जगह कीबोर्ड ले लेगा। तो यहाँ पे आपको एक दिक्कत आ सकती है अपनी आईडी साइन इन करने में। बाकी बात, बात करें इसके एडवांटेजेस की तो इसका डिज़ाइन काफ़ी प्रीमियम है, जो बहुत अच्छी फील देता है।
और बात करें इसकी स्ट्रिप की तो स्ट्रिप भी इसकी सिलिकन की है और काफ़ी प्रीमियम है, यानी स्ट्रिप में तो इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। इसमें मैग्नेट मिलती है हमें यहाँ पे, जो मैग्नेट फोल्ड होने के बाद चिपक जाती है। बाकी ये मैंने खुद मंगाई है तो मेरे को ये सात हज़ार के आसपास पड़ी, पर लेकिन सात हज़ार में तो एंड्रॉयड एक अच्छा फ़ोन भी आ जाता है आजकल मार्केट में। पर लेकिन ये मतलब और भी चीज़ों में इस्तेमाल हो सकती है, जैसे अगर आपको गूगल मैप करना है, बाइक वाइक आप चला रहे हैं तो आप उससे ईज़िली नेविगेट कर पाएंगे। बाकी गाने वाने तो आप इसमें क्या ही सुनेंगे, और गेम वगैरह जैसे भी खेल पाएंगे, जैसे सबवे सर्फर हो गया, मिली मिलिटिया हो गया, और मतलब छोटे मोटे गेम। क्योंकि मुझे नहीं लगता ये पबजी जैसे गेम को हैंडल कर पाएगी, क्योंकि दो जी बी इसमें रैम वैसे ही है। तो लेकिन ओवरऑल घड़ी अच्छी है, बस थोड़ा प्राइस इसका। और अगर आप बाकी अगर आप टेकी पर्सन है तो ये मैं आपको कहूँगा आपको ये घड़ी ले लेनी चाहिए, अच्छी है काफ़ी, क्योंकि अब नए न्यू एक्सपीरियंस इसे भी इस्तेमाल करने का।
और अगर मैं अपनी बात करूँ तो ये मेरे को घड़ी वैसे पसंद नहीं आई, क्योंकि हम हाथ में कितना ही फ़ोन चला लेंगे, इस्तेमाल कर लेंगे। बाकी इसका प्रैक्टिकल तो मुझे ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आया इस वॉच का, लेकिन हाँ ये शौक़ के लिए अच्छी है घड़ी, क्योंकि ये आपके हाथ में दिखेगी तो हर कोई आपसे पूछेगा ये कौन सी घड़ी है, क्योंकि जब आप इसमें एंड्रॉयड ऐप चलाएंगे तो वो काफ़ी कूल लगेगा। आप बताना कि ये घड़ी आप बाय करने वाले हो या नहीं। बाकी इसमें मैं एक बार पबजी तो ज़रूर इंस्टॉल करके देखूंगा कि कैसा चल रहा है, चल भी पा रहा है नहीं चल पा रहा है। और इसके चार्जर के साथ आपको अडेप्टर नहीं मिलेगा, तो आपको अडेप्टर अपने आप ही अरेंज करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें सिर्फ हमें ये केबल मिलेगी, चार्जिंग केबल बस, जो कि इसके पीछे।